गोरफूर जनलिस्ट प्रेस कलब एवं आई डी ए गोरफूर शाका के सहींक तत्वादान में रभीवार को प्रेस कलब में मेडिया कर्मियों एवं उनके परिवार के लिए स्वक्ष मुख अभियान के तहट नीशुल डेंटल चेकप कैम का आविजन किया गया डेंटल इसकों द्वारा मीडिया कर्मियों एवं दंत परिच्छ किये गये एवं नीशुल के दमाईयां वित्रित किया गया इस औसर पर गोरफूर नी से बात करते हुए आई डी ए गोरफूर ब्रांच के सचीव डॉक्टर रसंजीव कुमार गुलाटी एवं गोरफूर अब आपको लगेगा कि इसे दात के जिए पूरा पांक साल चार चार साल का बहुत है विक्सान सब्सक्राइब करेंगे तो इनकी काट भी बहुत बल्बूत रहेंगे कि दात मभूद ना हो किसी भी खाई के चाहिए वो शेर हो या कोई और हो मनुष्य करता है लेकिन पांकी हाद जीन करता है आपका ही प्रयों करता है आपको जिहार को अपने मंदर देने के लिए तो दात की मंभूती का संदेश हमारे जनल जिन सक्राइब वलेशजी कर तकर कुणाती और सभीर ने साते हैं उस्टे प्रणास आदेंगे क्या है कि अजब जब आब कर दो कि जब आप कर दो कर दो झाल झाल मैं आईडिये गोलप्र ब्रांच का सच्चिव डक्टर संजी कुमार मैं आपनों को ये बताना चाहता हूं कि आज दिनांग विस तारीक को गोरगपुर आईडिय ब्रांच उने एक डेंटल फ्री डेंटल चेक अप कैम का आयोजन किया है जिसमें कि आपका जिन्रेट प्रेस क्लब के सरयोग से ये किया गया है इसमें हम जितने ये प्रेस सम्मंदित मेड्या सम्मंदित लोग हैं उनके लिए कैम्प यह वीगा है उनके परिवारों के लिए कैम्प आउजित कि आगया है, जिसमें हम लोग अधिश ही है कि यह भाद वाल के जिन्दगी में मीडिया वालों को इतना समय नहीं मिलता है कि वो नाध की दिक्कत उनको रहती है, लेकि वो जाके दिखा नहीं पात जो कि शास्ती चौक पर है और हम सभी काफी कालमान ने काफी संक्या में डेंटिस्ट यहां मौजूद हैं और हम सभी लोग बारी बारी जितने पत्रकार आ रहे हैं काफी संक्या पत्रकार भी यहां पर हैं उन सभी को बता भी रहे हैं कि कि इस प्रकार से हम लोग दातों के र कि रहाए हमारे स्पिकर्स हैं तैसली आपकूस के वारे में मैं इसले सब्सक्राइब किसा है कि सा हॉन्पान कैसी हो चाहिए हम लोग जो एक स्वस्थाहां कि जब रही तो हम लोग क्या करें कि अधष्यंत ten लिग कि अथा हॉने नमा। आए में धित se एक कैम्प का विशेश तोर पे मीडिया कर्मियों के उनके परिवार वालों के लिए कैम्प किया गया है और हम चाहते हैं कि आधिक साधिक संक्या में लोग इसका लाब उठा है यह जो इंडियन डेंटल असोसियेशन है उसकी गोरखपुर शाखा और गोरखपुर जेनली स्प्रेस क्लब के तत्वाधान में लगाया गया है यह पहली बार इस तरह कायजन यहां किया जा रहा है इसमें पत्रकार वो उनके परिवार के लोगों की जो है मुझ से समंधित सम पादी जा रही है इसमें अब तक लगभग जो है डाक्टरों की दस अदस्य टीम यहां पर चेकप कर रही है और लगभग इसमें 60-60 लोगों तक अब तक इसका फायदा हो गया है इनको दवा दिया गया है और उनकी जाच की जा रही है